प्रतापकर्ड के ग्राम सराई के मंदिल की भूमी पर अवेद कब्जा हटाने की मान खबर उत्तर प्रतापकर्ड तहसील सदर थाना मांधाता ग्राम सराई हरे नारायन गाटा संख्या 284 बच्रल बली मंदिल के नाम दर्च है जिसमें मंदिल बनी है बाकी जमीन पर अवेद कब्जा निर्मान कर लिया गया है शिकायत करता मंदिल की जमीन पर हुए अवेद कब्जा निर्मान को हटवाने के लिए की शिकायत लेकपाल मंशा राम पटेल के द्वारा लगातार मिथक छल कपट से परिपूर्ण आख्या प्रस्तुत किया जा रहा है मिथक आख्या प्रस्तुत करके आला हुक्मरान को गुमराह किया जा रहा है जो कि राजस विभाग नियम कानून को खुल्याम धज्जिया उड़ाए जा रही है लेकपाल नफा नाजायश से ग्रसित होकर जूठी आख्या प्रस्तुत कर प्रसाशन को गुमराह कर रहा है लेकपाल आख्या में लिखते हैं गाटा 284 बजरल बली मंदिर प्रबंधक राम देव सुठ सुकराम के नाम दर्ज है जिसमें मंदिर बना हुआ है शेश जमीन खाली पड़ी है ऐसे फर्जी आख्या प्रस्तुत करने वाले लेकपाल पर आला प्रसाशन को कड़ी से कड़ी कारिवाही करनी चाहिए जो कि अन्य राजस्व कर्मियों के लिए मिशाल बने ये लेक पाल मिथक आख्या प्रस्तुत करके योगी सर्कार समेत अला हुक्मरान को बदनाम कर रहा है समवाद दता आरिफ हुसेन की रिपोर्ट हन्मान जी के मंदिर के लिए आप लगातार संगर्श कर रहे हैं 2005 से थाना दिवस, समाधान दिवस, तासेल दिवस, जिला दिगारी की चौखाट, 10-70 हेल्प लाइन आखिर आपको क्यों नहीं मिल रहा है हन्मान जी की मंदिर पे आज के डेट में कबजा है या कबजा मुक्त हो गया है जी नहीं कबजा मुक्त नहीं हुआ है मंसाराम जो हलका लेकपाल है वो पठेल पठेल होने के नाते बिरादरी बादनिभा रहे हैं जबकि उसमें एक लगभग डेढ़ विस्टे की जमीन है जिसमें दीन काइस चीमेट है कुवा, चभुत्रा और मंदिर जिसमें मंदिर ख अगा रहे हैं कि फर्यादी जो है उसकी आदत पढ़ गई है दर्खास देने के लिए हमको बता रहे हैं कि आसाहे करना चाहते हैं हमारा अब मनुबल तोड रहे हैं हमका हमारा विस्टास बापा की सरकार से उड़ता जा रहा है यह गड़बंधन की सरकार बाकाय दे कि अधरिभात के लिए करता के लिए का लिए निया अगर मंदीर यह नहीं लिया गया हाँ को से भी नहीं हुआ तो अपने रहा को आतो ऑप लाग के शामने अपने अपने आक को अग लगा ला मैं मेरा नाम सुभास सिंग, सुच संद बाहदूर सिंग, निवा सिस्तरा एंडरायन, प्रताफ़कर.